ईद का तीसरा दिन है और आज हम ये बहुत ही मज़े का ना beef haleem बनाने लगे हैं। गोश्त की बहुत सारी डिशेस बनती हैं, लेकिन घर वालों की फरमाइश थी कि beef haleem खिलाएं जिसको खाकर मज़ा आ जाए। तो मैंने सोचा ये मज़े मज़े की रेसिपी आपके साथ भी शेयर करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट आपका दोस्त जुगनू जान और आप देख रहे हैं jugnoo food. दोस्तों आज हम beef haleem बनाएंगे। ईद पर गोश्त की बहुत सारी डिशेस खा ली हैं, लेकिन अब beef haleem बनाएंगे, जिसके लिए हमने यहाँ पर चने की दाल ली है एक पाव और दाल मूंग ली है एक पाव। सारी दालों को हमने एक रात भिगो के रखा और अब पानी ज़ाया करने के बाद हम ये बर्तन में शिफ्ट करें। इसी तरह एक पाव दाल ली है हमने यहाँ मसूर की धुली हुई दाल, इसको भी हमने एक रात भिगो के रखा है, वो भी इसमें शिफ्ट कर देंगे, शामिल कर देंगे देगचे के अंदर। और इसी तरह दाल माश लिए हमने, दाल माश भी हमने एक पाव ली है, यानी कि 250 ग्राम। सारी चीज़ें हमने हम वज़न लेनी है। चावल लिए हैं, टोटा चावल 250 ग्राम ही हमने यहाँ चावल इस्तेमाल किए। इतने मज़े का haleem बनेगा, इतनी परफेक्ट रेशो बताऊंगा कि आप सारी डिशेस भूल जाएंगे, यही वाला haleem बनाएंगे फिर इंशाल्लाह। बहुत ज़बरदस्त रेसिपी बनेगी। और अब लिया हमने 250 ग्राम गंदम और जौ का मिक्स दलिया, ये भी पूरी रात हमने भिगो के रखा और इसी तरह इसमें शामिल कर दिया। नमक शामिल करेंगे हम तकरीबन 2 टेबलस्पून, अगर कम होगा तो बाद में मज़ीद शामिल कर सकते हैं, लेकिन हम 2 टेबलस्पून नमक शामिल करेंगे। और अब हम साथ ही ना 2 टेबलस्पून हल्दी पाउडर शामिल करेंगे। अच्छी क्वालिटी की हल्दी शामिल करनी है। 2 टेबलस्पून हल्दी शामिल कर दी और साथ ही इसमें हम पानी शामिल करेंगे। पानी हम मिकदार में इतना शामिल करेंगे कि दालें वगैरह अच्छे से भीग जाएं और जब हम इनको उबालें तो ये ज़बरदस्ती बॉयल हो जाए। अच्छी तरह मिक्स कर देंगे तमाम दालों को और दोनों मसाला जात को। फ्लेम को कर देंगे ऑन और इसको तकरीबन हम ऐसे ही 4 घंटे पकाएंगे कवर करके। पानी थोड़ा सा मज़ीद शामिल कर देंगे और कोई भी चीज़ हमने इसमें शामिल नहीं की, ठीक है, ना मिर्चें शामिल की है ना कोई ऑयल शामिल किया है। कवर कर दिया और 4 घंटे बाद हम आपसे मिलते हैं। और दूसरी तरफ हम बनाएंगे गोश्त का कोरमा। ये गोश्त लिया है, कुर्बानी का गोश्त है, जो सीरी का गोश्त होता है ना, जो haleem आप बाज़ार में खाते हैं ना, ये वो सीक्रेट दे रहा हूँ मैं आपको, जो आप बहुत मज़े ले लेके बड़े बड़े ब्रांड का खाते हैं, वो इसी तरह haleem बनाते हैं। सीरी के गोश्त का haleem बनाते हैं, कल्ले के गोश्त का।
क्योंकि haleem सबसे ज़्यादा मज़े का ना सिरी के गोश्त का ही बनता। एक दफ़ा उबाल लेना हमने, पानी ज़ाया कर देना है और उबला हुआ गोश्त दोबारा प्रेशर में शामिल करेंगे हम। सिर्फ उबालना है, कोई लहसुन नहीं डाला, कोई नमक नहीं डालना, सिर्फ इसको सादे पानी में उबालना है। पानी ज़ाया कर देना है, एक इसका ख़ास झाग सा निकलता है वो ज़ाया कर देना है। दो अदद दरमियाने साइज़ की प्याज डालेंगे काट के, बारीक काट के। अदरक और लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे, बिल्कुल ताज़ा पेस्ट शामिल किया है, तकरीबन चार टेबल स्पून। अगर आपने इसमें जायका लेना है ना, चस लेना है, और ये haleem जो बनता है ना कल्ले के गोश्त का, जिसे हम सिरी के गोश्त का बोलते हैं, ये बड़ा लेसदार होता है और बहुत ही इसका ख़ास टेस्ट बनता है। नमक शामिल कर देंगे हम। नमक हमने दो टेबल स्पून दालों में भी शामिल किया था और यहाँ एक टेबल स्पून शामिल किया है। और लाल मिर्च शामिल करेंगे हम, चार टेबल स्पून लाल मिर्च का पाउडर शामिल कर रहे हैं। धनिया पाउडर शामिल करने लगे हम, चार टेबल स्पून ही इसमें हम धनिया पाउडर शामिल करेंगे। ये देखें, चार टेबल स्पून धनिया पाउडर शामिल किया है, एक टेबल स्पून हल्दी शामिल की है और दो टेबल स्पून हल्दी हमने जब दालें पकाने लगे थे, उबाल रहे थे, उस वक्त भी शामिल की थी, इसलिए यहाँ एक टेबल स्पून हल्दी, चार टेबल स्पून हमने पिसा हुआ धनिया और कुछ पत्ते तेज़ पात के शामिल कर दिए। पानी शामिल कर देंगे प्रेशर में और इसको लगा देंगे हम तकरीबन एक घंटे के लिए प्रेशर। कम से कम आप पैंतालीस से साठ मिनट का इसे प्रेशर लगा दें। ये जो गोश्त है ना, सीरी का गोश्त, ये हलवा हो जाएगा। अच्छा, कुछ लोग ये गोश्त खाना पसंद नहीं करते, लेकिन वो haleem पसंद करते हैं, तो वो यही तरीके से आम जो गोश्त होता है ना गाय का, वो शामिल करें और उसको पका लें। सेम टेस्ट होगा, लेकिन उसमें ऐसी लेस नहीं होगी। ये देखें, एक घंटा गुजर चुका है, गोश्त बिल्कुल जो है ना हलवा हो गया, बिल्कुल गल चुका है। चम्मच लगाने से गोश्त टूट रहा है। अब हमने क्या करना है, घोटने की मदद से ना जो गोश्त में थोड़ी बहुत कसर है वो सारा पीस पीस लेंगे हम इस तरह। इसको जब घोटेंगे ना गोश्त सारा गायब हो जाएगा, एक लेस बन जाएगी। ये देखें, ज़बरदस्त तरीके से इसको घोटना है। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक घोटना है ना, तो बीटर जिसे बोलते हैं, उससे भी आप इसको घोट सकते हैं। Haleem असल में वैसे ही बनता है, इलेक्ट्रिक घोटने की मदद से जब आप उसको घोटते हैं तो वो बिल्कुल बारीक पिस जाता है। गोश्त बिल्कुल तैयार हो चुका है, बिल्कुल घुट चुका है। दालें ये देखें बिल्कुल घुट चुकी हैं, ये आपके सामने।
थोड़ी सी कसर बाकी है, थोड़ी सी दालें खड़ी हैं, लेकिन ये बिल्कुल haleem की तरह बिल्कुल बारीक पिस जाएंगी जब हम इसमें गोश्त शामिल कर देंगे। और गोश्त शामिल करने के बाद तकरीबन इसको आधा घंटा हम ऐसे ही घोटेंगे। अगर आप ये मेहनत से बचना चाहते हैं तो आप दालों को इस पॉइंट पर ग्राइंड कर सकते हैं, और अगर ग्राइंड नहीं करना चाहते तो घोटने की मदद से आप इसको दालों को यहाँ बिल्कुल बारीक पीस सकते हैं। थोड़ा सा पानी भी शामिल कर देंगे ताकि मसाला वगैरह कुछ ज़ाया ना हो। बहुत ही ज़बरदस्त इसकी खुशबू है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें रेसिपी को, और फिर मुझे बताएं कि बाज़ारी टेस्ट आपको मिला है या नहीं मिला। इसको जब हम इस तरह घोटते रहेंगे, घोटने की मदद से प्रॉपर आधा घंटा घोटेंगे तो ये एक ज़बरदस्त फॉर्म में हासिल हो जाएगा। और लास्ट में हम इसके ऊपर कुछ मसाला जात शामिल करेंगे जो इसकी असल जान होते हैं। अभी तो ये एक सादा haleem तैयार हो रहा है। ये देखें, घोटने की मदद से इस तरह इसको घोट लेंगे। jugnoo food पर haleem बनाने की बहुत सारी और भी रेसिपीज़ मौजूद हैं, आप विज़िट कर सकते हैं। और बहुत सारे दोस्तों को वो रेसिपीज़ पसंद हैं, वो कारोबार भी कर रहे हैं। और इसी तरह बोंग पाई की, बकरा ईद के हवाले से गोश्त की बेशुमार recipes, authentic recipes, original recipes Jugnu food पर आपको मिल जाएंगी। आप विज़िट कर सकते हैं, देख सकते हैं jugnoo food. ये देखें, आधा घंटा घोटा है, haleem ज़बरदस्त सा घोट चुका है। ये देखें आप, थोड़ा पतला है, इसको मज़ीद पका लेंगे। जब ये थोड़ा ठंडा होगा तो और गाढ़ा हो जाएगा। तो ये जो इसकी कंसिस्टेंसी है बिल्कुल ठीक है, इससे ज़्यादा मज़ीद इसको गाढ़ा मत करें। अब हमने क्या करना है, स्पेशल गरम मसाला लेना है आपने, बाहर से मिल जाएगा, परचून की दुकान से आपको अच्छा गरम मसाला मिल जाएगा। दो टेबलस्पून गरम मसाला इसमें शामिल किया हमने, और इसी तरह एक टेबलस्पून हम काली मिर्च का पाउडर शामिल कर रहे हैं, और एक टेबलस्पून अब हम इसमें शामिल करें चाट मसाला। सबसे पहले गरम मसाला शामिल किया और फिर काली मिर्च, और अब दो टेबलस्पून, सॉरी एक टेबलस्पून नहीं, दो टेबलस्पून चाट मसाला शामिल कर दिया। चाट मसाला शामिल करके इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। वैसे तो ये मसाले शामिल करने का असल तरीका ये है कि आप पानी में हल कर लें और फिर शामिल करें, वरना इस तरह ये गुठलियाँ बन जाते हैं। लेकिन हमने अभी इसको मज़ीद घोटना है, तो इसलिए इसकी गुठलियाँ जो हैं ख़त्म हो जाएंगी, मसाला जो गुठली की सूरत है ख़त्म हो जाएगा। लेकिन असल में अगर आप बनाएं तो पानी में हल करके शामिल कीजिएगा। लास्ट में हम इस पर तकरीबन आधा किलो घी का तड़का लगाएंगे। दो प्याज बारीक ब्राउन करके इस तरह से तड़का लगा देंगे और इसको मज़े ले लेकर खाएंगे। आप फिर मुझे बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसे लगी। मुझे उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आएगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।